स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पे, जिसका नाम है ManojVideoMixing point। दोस्तों, मेरा नाम है मनोज। दोस्तों, आज मैं जो पीसी बनाने जा रहा हूँ वो बजट PC BUILD करने जा रहा हूँ। और ये जिन भाई का ये पीसी है वो राज कश्यप भाई का है, जो कि उत्तर प्रदेश महाराजगंज का रहने वाला है। उन भाई ने मेरे को पहले से ही पेमेंट कर दिया है। आज का डेट है इकतीस जुलाई 2024, ग्यारह बज के इक्यावन मिनट अभी टाइम हो रहा है। दोस्तों, आज के जो हम PC BUILD करने जा रहे हैं वो ट्वेल्थ जनरेशन का आई फाइव बारह चार सौ है। और इस पीसी का क्या कॉस्ट होने वाला है वो मैं आपको इसी वीडियो के अंदर में बता दूँगा। तो इसमें मैं इस PC BUILD में मैं क्या-क्या कंपोनेंट यूज कर रहा हूँ वो मैं आपको एक-एक करके डिटेल्स में बताता हूँ। पहला जो हमारा कंपोनेंट है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे बारह चार सौ जो छः कोर और बारह थ्रेड्स के साथ में ये प्रोसेसर आता है। आपने सही सुना, छः कोर बारह थ्रेड्स के साथ में प्रोसेसर आता है और सीपीयू के फैन आपको साथ में मिल जाता है। जो दूसरा हमारा कंपोनेंट है वो हमारा रैम है, आठ आठ जी बी, आठ जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी का दो रैम हो गया। और तीसरा जो हमारा कंपोनेंट है वो से B seven six, B seven sixty D S three WiFi वाला मदरबोर्ड है। दोस्तों, मैं जितने भी पीसी बनाता हूँ तो आपने मेरे पीसी में एक चीज़ ज़रूर नोट किया होगा कि मैं हमेशा ये चाहता हूँ कि ऑन बोर्ड पे जितना ज़्यादा मॉनिटर का कनेक्ट, कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिले उतना ज़्यादा बढ़िया है। तो इसके अंदर में जो हमें कनेक्टिविटी मिल रहा है वो तीन मिल रहा है, प्लस साथ में वाईफाई मिल रहा है। और इस मदरबोर्ड की बातें करें तो ये मदरबोर्ड जो है एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी सपोर्ट करेगा। दोस्तों, डब्ल्यू डी का एस एन फाइव एटी इस PC BUILD के अंदर मैं यूज कर रहा हूँ, जो कि जेन फोर है। और जो हमारा पावर सप्लाई है, जो इस पीसी को पावर देगा, वो हमारा पावर सप्लाई दोस्तों आप देख सकते हो साढ़े पाँच सौ वाट का D C to to E C O work करेगा। ये पाँच साल की वारंटी मिलेगा। इस PC BUILD के लिए सफिशिएंट रहेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जो आप ये चीज़ आप लगाओगे वो किस कैबिनेट में लगाओगे, उस कैबिनेट के बारे में बता देता हूँ दोस्तों। ये एम एस आई की तरफ से आने वाला कैबिनेट है, जो कि बहुत ही बेहतर कैबिनेट, क्योंकि इस कैबिनेट के अंदर में आपको एक रुपये का भी खर्च नहीं करना पड़ेगा पंखा लगाने के लिए। रीजन, क्योंकि तीन आर जी बी फैन आपको फ्रंट में मिलता है, दो ऊपर में मिलता है और एक बैक में मिलेगा। टोटल छः फैन इसके अंदर में आते हैं। और ये आपको देखो मैट भी मिलता है, डस्ट मैट भी मिलता है, ताकि आपको डस्ट आए तो आप साफ कर सको। आगे में मैस आता है, कपड़े से अपने साफ कर लीजिए। बहुत बेहतरीन कैबिनेट कहें तो इस प्राइस रेंज के अंदर में आपको मिल रहा है। ऐसे कैबिनेट जल्दी मिलते नहीं है। मैं फटाफट सबसे पहले सारे कंपोनेंट को अनबॉक्स कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो सारे कंपोनेंट सील पैक। जिन भाई का है उनका बहुत ही बजट कम था, इसलिए मैं ये लगा रहा हूँ।
मदरबोर्ड के डब्बे में से आप देख सकते हो अंटीना, साटा केबल और बैक पैनल, पावर सप्लाई और ये वोल्ट। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्यूब लिखा हुआ है, इसको कभी रिमूव नहीं करना। इसको रिमूव करोगे तो आपकी वारंटी मिलेगा नहीं। दोस्तों कुछ भाई मेरे को कॉल भी किए थे, मैसेज भी किया था कि भैया जी ये कंप्यूटर कंपोनेंट का वारंटी का कैसे क्या होता है। तो कहीं से भी आप परचेस करो, हिंदुस्तान में किसी भी कोने से परचेस करो और किसी भी कोने से आप इसका वारंटी ले सकते हो। तो अभी जो है मैं सा और हाँ दोस्तों, दो तीन भाई मेरे को मेरे चैनल पे कमेंट किया था कि थर्टीन जनरेशन और फोर्टीन जनरेशन के कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा हीटिंग का इशू आ रहा है। तो वो भी आई नाइन में, आई नाइन से नीचे के कोई भी प्रोसेसर है उसके अंदर में ये समस्या है नहीं आता है। मैंने अभी दो तीन पीसी बनाया है, दो तीनों पीसी को ही मैंने टेस्टिंग किया है, प्रीमियर में टेस्टिंग किया है, प्लस डेटा कॉपी किया है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया, वो भी फोर के में। उसका वीडियो आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा, उसमें कोई इशू नहीं है, आप लोग आई सेवन तक बना सकते हो। तो चलो मैं इसको बिल्ड करता हूँ। अब यहाँ मदरबोर्ड की बातें करें दोस्तों तो आप देख सकते हो ये हमारा भी रैम का सेक्शन हो गया, ये एम डॉट टू एक यहाँ लग जाएगा, एक यहाँ लग जाएगा, जेन फोर का, जेन थ्री का। आप ये देखो इतना कम प्राइस के मदरबोर्ड में भी आपको और टाइप सी का ऑप्शन भी मिल रहा है, बड़ी बातें हैं। वाईफाई का हो गया, ये आपका एच डी एम आई हो गया, ये दोनों डी पी हो गया, थ्री पॉइंट टू का मिल जाएगा, और ये आपका इथरनेट का केबल का। ये बहुत ही बेहतरीन है। अब प्राइस आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखना, मैं प्राइस ज़रूर बता दूंगा। तो ये मेरा प्रोसेसर है, प्रोसेसर पे हमेशा की तरह मैं बताता हूँ कट लगा होगा, इसको खोलोगे तो इसमें भी आपको कट का निशान मिल जाएगा। ये प्रोसेसर ही एक चीज़ ऐसे होते हैं जिनको सही से अपने को लगाना होता है।
प्रोसेसर हमारा लग गया। अब यहाँ पे आप देखोगे तो इस ब्रैकेट के ऊपर में जो स्टील का है, इसके ऊपर में देखो कट के निशान है, यहाँ पर भी कट के निशान है, दोनों मैच हो गया। और इसके अंदर में चार चैनल रैम है, ये लग गया। इसके ऊपर से ये हटा देना है, एसएसडी लगाने हैं। ये लीजिए एसएसडी हमारा लग गया है। ये जो है दोस्तों हमारे, आप देख सकते हो मदरबोर्ड पे। अब मैं इसका कूलर लगा रहा हूँ। ये देखो इस पे कितना कम थर्मल पेस्ट लगा हुआ है, ज़्यादा थर्मल पेस्ट नहीं लगाना। ये तो इंटेल का है, इंटेल वालों ने खुद लगा करके थर्मल पेस्ट दिया है ना, देखो कितना कम है। अब देखो रेडी हो गया। अगर मैं पावर सप्लाई लगाऊं और इसको ऑन करूं तो ये चल जाएगा। ठीक है जी। अब मैं कैबिनेट के अंदर में इनको लगाता हूँ, तो इनमें लगेगा दोस्तों टाइम ज़्यादा, तो मैं वीडियो को करूँगा फास्ट फॉरवर्ड, क्योंकि एक भाई और आया हुआ है जो कि उड़ीसा से है, उनका पीसी बनाना है जो कि वाइट थीम पे रहेगा। मैं एक वीडियो में बताया भी था कि ये जो ट्रे होता है वो सर्कल के कैबिनेट में पहले आता था।
तो फ्रेंड ये मेरा पीसी बन के हो गया है रेडी। अब मैंने इसके अंदर में जो मेरा काम बचा है वो विंडोज डालना है और इसका MANUAL BIOS सेट करना है, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों MANUAL BIOS सेटिंग करना। अगर MANUAL BIOS सेटिंग हम नहीं करते हैं तो हमारे को EDS सॉफ्टवेयर में आपको एक्सपोर्टिंग इतनी अच्छी नहीं मिलेगा। ओके, अब बात करें दोस्तों इस पीसी का TOTAL COST का। इसका जो TOTAL COST है वो अड़तालीस हज़ार चार सौ रुपये, जो कि आपने बिल्कुल सही सुना है। जो कंपोनेंट दोस्तों मैं आपको बारह चार सौ के साथ में दे रहा हूँ, अड़तालीस हज़ार चार सौ में दे रहा हूँ, उस प्राइस रेंज में साढ़े पाँच सौ वाट का पावर सप्लाई लगा रहा हूँ, जेन फोर एस एस डी लगा रहा हूँ और आपको एम एस आई के कैबिनेट दे रहा हूँ, जो कि छः पंखे आप यहाँ पे देख सकते हो।
अब MANUAL BIOS SETTING करके दे रहा हूँ साथ में। अभी मैंने इसके अंदर में विंडोज वगैरह सब कुछ इंस्टॉलेशन कर दिया है। अब मैं आपको इसका फर्स्ट लुक दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों, इस पीसी का फर्स्ट लुक कैसा है, MANUAL BIOS SETTING के बाद की बात दिखा रहा हूँ। ओके, तो अब जिन भाई का ये पीसी है मैं उनको कॉल करूँगा और उनको ये चीज़ दिखाऊंगा कि भैया आपका पीसी कंप्लीटली परफेक्टली वर्किंग कर रहा है। और सबसे देखो दोस्तों, टॉप में भी, यहाँ पे बैक में भी और फ्रंट पे भी एयर फ्लो की बातें करूँ तो बहुत ही बेहतरीन एयर फ्लो है। जो ये वाला पीसी आप देख रहे हो, ये फोर्टीन जनरेशन का चौदह सात सौ के इसके जो एयर फ्लो का जो है सेम है। अब सोचो वो आठ हज़ार के कैबिनेट है और ये जो है चार हज़ार साढ़े चार हज़ार के कैबिनेट है। दोस्तों एक चीज़ और बताना था कि बहुत सारे भाई मुझे कॉल करते हैं, भैया जी मैं ये पीसी बनवा रहा हूँ, क्या उस पर स्पीड मिलेगा? तो मेरे भैया जी ये आई सेवन मशीन बनवाओ, चाहे आप आई फाइव मशीन बनाओ, चाहे आप I nine machine बनाओ, कि आपकी क्या गारंटी है कि वो मशीन आपको वीडियो EDITING में अच्छा परफॉर्मेंस करके देगा। उसका एक ही रीज़न होता है, क्योंकि जब कोई भी PC BUILD करते हैं, जो वीडियो EDITING से रिलेटेड पीसी बनाते हैं, उन्हें पता होता है कि मैं, मुझे इस पीसी के अंदर में क्या करना है। उसका रीज़न मैंने आप लोगों को बहुत सारे वीडियो में बताया है। MANUAL BIOS SETTING होता है और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि अपन लोग करते हैं, तब जा कर के हमारे को ये परफॉर्मेंस मिलते हैं। ये पीसी भी, इस पीसी के अंदर मैं बारह चार सौ प्रोसेसर लगाया हूँ आई फाइव वाला। अब इसकी मैं बातें करूँ तो मैं उन लोगों को बोलूँगा कि अड़तालीस हज़ार का ये कंप्यूटर बनता है। अगर आपके पास में आठ हज़ार दस हज़ार रुपये और है तो आप जो है फोर्टीन जनरेशन या फिर थर्टीन जनरेशन का आई फाइव मशीन बनाना। रीजन क्योंकि इसके अंदर में छः कोर बारह थ्रेड का प्रोसेसर है। जैसे आप दस हज़ार रुपये खर्चा करते हो तो आपको जो चौदह कोर बीस थ्रेड्स का प्रोसेसर मिलता है। और जिस प्रोसेसर के पास जितना कोर और थ्रेड्स और कैश होगा वो प्रोसेसर हमेशा ही मक्खन की तरह वीडियो EDITING में आपको चलेगा। जो ट्वेल्थ जनरेशन का आई फाइव बारह चार सौ प्रोसेसर है दोस्तों, उसका प्राइस जो है अड़तालीस हज़ार चार सौ और थर्टीन जनरेशन का तेरह पाँच सौ, उसका जो प्राइस पड़ेगा आपको सत्तावन हज़ार पाँच सौ रुपये। और फोर्टीन जनरेशन का चौदह पाँच सौ प्रोसेसर, उसका जो कॉस्ट पड़ेगा उनसठ हज़ार चार सौ रुपये। तो तीन जनरेशन के मैंने प्राइस अभी आपको बता दिया। ओके, और इस पीसी का परफॉर्मेंस की बातें करूँ तो मक्खन है भैया जी, लाजवाब है। लेकिन हाँ, मैं जैसे कि मैंने आपको बताया कि फोर के में रो देता है, ठीक है। तो जिनका ये पीसी है उन भाई को आप कॉल किया जाए। ये देखो, ये आपकी मशीन है, ये वाईफाई का एंटीना, ये देखो ऊपर में भी फैन लगा हुआ ना आरजीबी वाला, ये फ्रंट पे भी लगा हुआ है और बैक में भी लगा हुआ है। तो इनका आपको पैसे नहीं देना पड़ता। अगर दूसरा कैबिनेट लेते तो आपको पैसे देना पड़ता, जिसका कि आपका एक्स्ट्रा कॉस्ट लग जाता, तो आपका पैसे बच गया ये वाला।
नहीं एक्स्ट्रा नहीं प्रीमियम प्रो वही डालना था बाकी तो कुछ नहीं अपना काम का नहीं है कुछ।
चलो ठीक है, तो अभी फ्रंट से दिखाऊं, ये देख लो, ये देखो, देख रहे हो एम एस आई के कैबिनेट है। ये एक ऐसी कैबिनेट है जो कि मार्केट में इजीली मिलता नहीं है भैया, बाकी सारे कैबिनेट आपको मिल जाएगा, ये कैबिनेट नहीं मिलते हैं, क्योंकि इस प्राइस रेंज में जो है बेस्ट कैबिनेट है। और इस कैबिनेट का एयर फ्लो भी बहुत अच्छा है, साथ में जो इनमें फैन इन बिल्ड आता है ना, जिनके वजह से।
ग्लास भी लगा है ना साइड
ये रहा ना, ये देखो,
मैं सोचा ग्लास नहीं लगा है।
अरे ये रहा, जब पहुंचेगा तो इसको, जब आपके पास पहुंचेगा ना तो इसको हटा देना।
अच्छा अच्छा।
नहीं भैया, जब आज के डेट में सारे में टेम्पर ग्लास तो आता ही है। चलो ठीक है, फिर मैं आपको कॉल करता हूँ। हम्म, ओके बाय। और भाई को कंप्यूटर बहुत पसंद आया क्योंकि मैंने बहुत ही कम प्राइस में इस कंप्यूटर को बना दिया है, जिनकी वजह से भाई बहुत खुश हो गए। तो दोस्तों दूसरा कंप्यूटर बनाता है एम एस आई के मदरबोर्ड वाला, अब उसमें भी देखेंगे मैनुअल वाइज सेटिंग करके। तो उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आप सभी भाइयों को पसंद आया होगा, और मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करना। और जिन भी भाई को, चाहे वो ट्वेल्थ जनरेशन हो, चाहे थर्टीन जनरेशन या फिर फोर्टीन जनरेशन के पीसी बनवाना हो, तो भाई मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मेरे पास में आपको लेटेस्ट कलेक्शन में EDIUS का डेटा, प्रीमियर का डेटा मिल जाएगा। अभी आप देख सकते हो ये कोरियर के जाने के लिए रेडी है, पैकिंग हो गया है पूरा, और इसके अंदर में पूरा एक बबल का पैकेट लग जाता है इसको पैक करने के लिए, और ये फिर तब जाके मजबूत पैकिंग बनता है, और जिससे कि कोई भी कोरियर में शिपमेंट में कोई भी इशू नहीं आता है। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हो। तो मैं आपको कंपोनेंट के बारे में बता रहा हूँ कि क्या क्या कंपोनेंट आपको इस PC BUILD में मैं यूज करने जा रहा हूँ। उससे पहले दोस्तों एक बात बता रहा हूँ।